हेलो एभीवन वेलकम तो स्पेशल एकनॉमिक जोन सो इंडिया पाकिस्तान ने अपना जो लास्ट बाइलेटरल सीरिस है वो खेला तर दिसंबर 2012 में उसके बाद से दोनों कंट्रीज के बीच में एक भी बाइलेटरल सीरिस अभी तक नहीं हुए इसके रिगार्डिंग जब ह हमारे मिनिस्टर ऑफ एक्स्टर्नल अफेर एस जैशंकर जी से पूछा गया कि इंडिया पाकिस्तान की क्रिकेट सीरिस कब होगी तो उसके लेके उन्होंने एक बहुत ही जाता स्ट्रॉंग मैसेज दिया कि जब तक क्रॉस बॉर्डर टेरिरिसम नहीं रुख जाता तब त यह का है हमारे एक्स्टर्नल अफेर मिनिस्टर एस जैशंकर जी ने जब उनसे इंडिया पाकिस्तान के क्रिकेट टाइज के बारे में पुछा गया आपको पता है कि इंडिया और पाकिस्तान को लास्ट बाइलेटरल सीरिस वह नहीं हुई है अभी तक कोई भी पॉजिटिव जो सीरिस को लेकर रिस्पॉंस है वो नहीं आया अब इसके रिगार्डिंग एस जैशंकर जी ने स्टॉंग वर्ड्स में कहा है कि जब तक क्रॉस पॉर्डर टेर्रिरिजम जो है वो पाकिस्तान नहीं खतम करता तब तक इंडिया और पाक पाकिस्तान के बीच में कोई भी क्रिक्टिंग टाइस होंगे वो नहीं होगे विकास बीसी सेने 2017 में PCP को क्या दिया था कि अगर मालनों सपोर्स हमारी गवर्मेंट अलाओ करती है पाकिस्तान के साथ खेलना कोई बालेटरल सीरिस तब हम क्रिकट खेलेंगे अगर हमारी ग पीस है और हार्मनी है और मोर ओवर इंडिया की डेवलप्मेंट है वो काफी ज़्यादा हाम होती है विकास अगर मालों सपोर्स टेरियरिस्म लगातार आता रहेगा तो हम और जो प्रोड़क्टिव होक है उन पे ध्यान नहीं दे सकेंगे अगर आप जेए एंड के का भी स खराब हो चुका है और इस चीज को लेके एस जैशक गरजी ने एक एक जामपल भी दिया कि अगर मालों सपोर्स आपका नेबर आपकी सिर के उपर गन लेगे खड़ा हो गन लेगे सवार हो आपको मानने के लिए तो क्या आप उसके साथ किसी भी तरक्री को पॉजिटिव लेशन रखना पसंद करोगे तो यही बात जो थी उन्होंने सिदे सिदे स्टॉंग वर्ट में कई कि कोई भी क्रिकट मैच जो है वो पाकिस्तान और इंडिया के बीच में नहीं खेला देगा जब तक क्रॉस बॉर्डर टर्रिरियर्जम के उपर पाकिस्तान गवर्मेंट से काम नहीं करती पाकिस्तान गवर्मेंट को यह बहुत सारी चीज़े पता है कि जो जो बॉर्डर टर्रियर्जम है उसकी फंडिंग कैसे हो रही है गवर्मेंट डेफिनेट्ली उसको क्या कर रही है सपोर्ट कर रही है अब इस मैटर पे एस जैज शंकर जी से क्यों अब अब यह का पाकिस्तान में हो रहा है तो इसके रिकार्दिंग जो बीची साइज के सेक्रेटर में से जैश आने क्या का इन्होंने कहा कि जो इंडिया है वो पाकिस्तान में ट्रेवल नहीं करेगा एशयक अगर मालो सपोर्ज किसी भी नूट्रल वेंडियू में नूट वो अलाओ करेगी इंडियन टीम को ट्रेवल करना and moreover security के बहुत बड़े concern है इंडियन टीम अभी भी secure feel नहीं करती है और यह security का जो threat वो बनता भी है definite सी बात है because हमारे जो relation है पाकिस्तान के साथ काफी ज़्यदा hostile है और इस hostile relation की वज़ा से ही जो problems है वो create हो सकती है अब जैसे ही जैश आने यह चीव कही कि इंडिया जोगो एशिया कप के लिए travel नहीं करेगी तो पाकिस्तान की चेर्मन है पीसीबी के रमीज राजा उन्होंने क्या का इस है की अगर थीक है अगर इंडिया तो हम भी काप्ला नहीं जाती पाकिस्तान में आएkas तो अब अगर देखा जाए तो अगर पाकिस्तान वर्ड कप में नहीं खेलने आता तो नुक्सान पाकिस्तान का ही है एस सच हमारा कोई खास नुक्सान होने नहीं वाला हाँ विवर्शिप में थोड़ा बोता फरक पड़े गए पड़ेगा विग्वाज एक जो इंडिया और पाकिस्तान का तो वो तो देखने लाइक बनता ही बनता है बट तर्फिंग इस कि जो मेजर हमें लगता है कि सिक्योर्टी करण सब्सक्रान है और जो टेर्रियर्रिसम का प्रॉब्लम है जब तक पाकिस्तान गवर्मेंट उस पे अच्छे से काम नहीं करती तब तक हम इन चीजों को लाइटली नहीं ले सकते हैं और क्रिकर्ट वो बात में रिज्यूम भी कर सकते हैं हां अगर नूट्रल वेन्यू में चारते हैं बिकॉज देखो ऐसा नहीं है कि हम पाकिस्तान के साथ कोई मैच खेल नहीं रहें आप देखो जितने भी जो चैंपिएं तो कि सीजों मैच केल रहें पर्ट वीडों वांट को विजिट पाकिस्तान लीकॉर स्थान्स अब एक बात और अगर सीकूर्टी की बात करें आपको पता है कि इंग्लेंड जो इस तैम पर पाकिस्तान में डेस्ट शीर खेल रही है और उनका जो सेकींड केस्ट कि क्या मु तो इस रिगार्डिंग इंडिया नहीं चाहता जो है वह इसी तरह कोई भी बाइलेटरल सीरी जो है पाकिस्तान के साथ अभी के टाइम के लिए नहीं खेलना जाता तो इस वीडियो में सिर्फ इतना ही अगर आपको वीडियो पसंद आया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब क को प्रेस कीजिए ताकि आप ताकि आप जो लेटेस्ट वीडियो की अप्डेट्स है साथ की साथ मिलते रहें थैंक यू वेरी मच एंड स्टे ब्लेस्ट ऑन